वीर chamar regiment. Chamar regiment की स्थापना सन 1943 में अंग्रेज़ों द्वारा शुरू की गई थी। इसकी स्थापना द्वितीय विश्व युद्ध के समय की गई थी। यह सन 1943 से 1946 तक अस्तित्व में रही। जब अंग्रेज़ों ने इस रेजिमेंट को आज़ाद हिंद फौज के युद्ध के लिए सिंगापुर भेजा तो उन्होंने अपने ही देश के लोगों को मारने से मना कर दिया और विद्रोह पर अंग्रेज़ों के खिलाफ युद्ध लड़ा, जिसके कारण सन 1946 में इसे रद्द कर दिया गया। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा संघ के पेशवा शासकों के बीच 1818 में हुए भीमा कोरेगांव युद्ध को दलित अपनी अस्मिता के साथ जोड़ते हैं, क्योंकि उस समय अछूत समझे जाने वाले महार समुदाय के लोग कंपनी की फौज में सैनिक थे। इसी जीत की बीसवीं सालगिरह के दौरान पुणे के भीमा कोरेगांव में हुए विवाद में जब पूना महाराष्ट्र सुलग रहा है, लेकिन क्या आपको पता है कि अंग्रेज़ों की सेना ने एक chamar regiment भी थी, जिसे सबसे शक्तिशाली माने जाने वाली जापानी सेना ने लड़ने के लिए भेजा था। दलितों की बहादुरी का जो नमूना महारों ने 200 साल पहले दिखाया था, उसे chamar regiment में भी देखा जा सकता है। दूसरे विश्व युद्ध के समय अंग्रेज़ सरकार ने थल सेना में chamar regiment बनाई थी, जो 1943 से 1946 यानी सिर्फ़ तीन साल ही अस्तित्व में रही। chamar regiment का इतिहास। chamar regiment और उसके बहादुर सैनिकों के विद्रोह की कहानी उनकी ही जुबानी नामक पुस्तक के लेखक सतनाम सिंह बताते हैं कि कोहिमा के chamar regiment अंग्रेज़ों की ओर से सन उन्नीस सौ चवालीस में जापानियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। यह इतिहास की सबसे खूंखार लड़ाई में से एक थी। उस वक्त दुनिया की सबसे ताकतवर सेना जापान की मानी गई थी। जापान को हराने के लिए अंग्रेज़ों ने इसका इस्तेमाल किया। कोहिमा के मोर्चे पर इस रेजिमेंट ने सबसे बहादुरी से लड़ाई लड़ी, इसलिए इसे बैटल ऑफ़ कोहिमा अवार्ड से नवाजा गया है। chamar regiment थी तो उसे खत्म क्यों किया गया? chamar regiment का बहाल करने की मांग करने वाले दलित नेता आर एस पूनिया बताते हैं कि एक वक्त ऐसा आया जब अंग्रेज़ों ने chamar regiment का प्रतिबंधित कर दिया था। अंग्रेज़ों ने इसे आज़ाद हिंद फौज मुकाबला करने के लिए सिंगापुर भेजा। रेजिमेंट का नेतृत्व कैप्टन मोहनलाल कुरिल कर रहे थे। कैप्टन कुरिल ने देखा कि अंग्रेज़ chamar regiment के सैनिकों के हाथों पर अपने ही देशवासियों को मरवा रहे हैं। इसके बाद उन्होंने इसको आईएनए में शामिल करके अंग्रेज़ों के खिलाफ युद्ध करने का निर्णय लिया। तब अंग्रेज़ों ने 1946 में इस पर प्रतिबंध लगा दिया। अंग्रेज़ों से युद्ध के दौरान chamar regiment के सैकड़ों सैनिक ने अपने प्राणों की आहुति दी। कुछ म्यांमार व थाईलैंड के जंगलों में भटक गए और पकड़े गए। इन्हें मौत के घाट उतार दिया गया। कैप्टन मोहन लाल कुरिल को भी युद्धबंदी बना लिया गया, जिन्हें आज़ादी के बाद रिहा किया गया। वह उन्नीस सौ बावन में उन्नाव की सफीपुर विधानसभा में विधायक भी रहे। इस रेजिमेंट के दो सैनिक अभी जिंदा हैं। ये हैं हरियाणा के महेंद्रगढ़ के चुन्नीलाल और सोनीपत के धर्म सिंह। क्या बहाल हो पाएगी ये रेजिमेंट? आज़ादी के बाद से ही chamar regiment बहाल किए जाने की आवाज़ कई बार उठाई गई, लेकिन आवाज़ दब कर रह गई। दलित इस रेजिमेंट को बहाल करने के लिए कई बार राज्यों में प्रदर्शन कर चुके हैं। अब इसके लिए कानूनी लड़ाई लड़ी जा रही है। दलित नेता कहते हैं कि इसे बहाल किया जाए। इसे लेकर पिछले दिनों राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने संज्ञान लिया था। आयोग के तत्कालीन सदस्य ईश्वर सिंह ने रक्षा सचिव को नोटिस जारी किया था, जिसमें पूछा गया था कि आखिर इस रेजिमेंट को किन कारणों से बंद किया गया है। ईश्वर सिंह का कहना है कि दलित किसी भी विषय परिस्थिति में रह लेता है, उसकी उतनी कठिनाइयों में शायद ही कोई और जीवन व्यतीत करता हो, फिर भी इनकी रेजिमेंट सेना में बहाल क्यों नहीं की जा रही है। बीजेपी अनुसूचित मोर्चा से जुड़े दलित नेता शांत प्रकाश जाटव ने अक्टूबर 2015 में केंद्र सरकार के इस रेजिमेंट की बहाली की मांग की थी। उनका दावा है कि इसी मांग पर नवंबर 2015 में तत्कालीन रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने लिखा था कि मामले की जांच करवा रहा हूं। रेजिमेंट पर लिखी गई किताब। हवलदार सुल्तान सिंह ने chamar regiment और अनुसूचित जातियों की सेना में भागीदारी शीर्षक से किताब लिखी। दूसरी किताब सतनाम सिंह ने chamar regiment और उसके बहादुर सैनिकों के विद्रोह की कहानी उन्हीं की जुबानी नाम से लिखी। इस समय सेना में Maratha light infantry, Rajputana rifles, Rajput regiment, Jat regiment, Sikh regiment, Dogra regiment, Naga regiment, Gorkha regiment हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।